हेलो एवरीवन, आप लोगों को मेरे चैनल gulab study classes में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग त्रिकोणमिति के पहला प्रश्नावली में जितना क्वेश्चन है उसको बारी बारी से देखते जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग प्रश्नावली एक के पहला प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखिए प्र-, प्रश्नावली एक में क्या कैसा कैसा प्रश्न दिया है जिसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो प्रश्नावली एक में सर्वसमीकरण दिया रहेगा उसको सिद्ध करेंगे। जो दोनों साइड दिया रहता है, लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड सिद्ध करने वाले हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, देखिए one upon sec theta minus one minus one upon sec theta plus one equal to two cot square theta. अर्थात इसमें लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड प्रूव करेंगे या फिर राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड को प्रूव किया जाता है। मैं आप लोगों को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड प्रूव करके बताऊंगा इस वीडियो में। तो देखिए यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड को लिख देता हूँ। लेफ्ट हैंड साइड दिया है one upon sec theta minus one minus one upon sec theta plus one. ठीक है, ये लेफ्ट हैंड साइड है। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। इसका लघुत्तम लेने वाले हैं। लघुत्तम क्या क्या आएगा, sec theta minus one into sec theta plus one आएगा। तो यहाँ पर मैं लघुत्तम ले लेता हूँ, sec theta minus one into sec theta plus one. ठीक है, फिर उसके पश्चात इसको कैसे हल किया जाता है, देखिए इस वाले आइडेंटिटी जो होती है सेक थीटा माइनस वन जो आइडेंटिटी होती है उस आइडेंटिटी का इस आइडेंटिटी के साथ भाग दिया जाता है, डिवाइड किया जाता है। तो देखिए इस वाले आइडेंटिटी का इस वाले आइडेंटिटी से यदि डिवाइड करेंगे तो sec theta minus one sec theta minus one cancel out हो जाएगा। फिर यहाँ पर बचेगा क्या, सेक थीटा प्लस वन। इसी का मल्टीप्लाई वन के साथ होगा, इसी का मल्टीप्लाई वन के साथ होगा तो क्या आने वाला है, सेक थीटा प्लस वन आएगा। ठीक है, फिर इसके पश्चात देखिए यहाँ पर माइनस चिन्ह का साइन है, यहाँ पर माइनस चिन्ह लगाएंगे। ठीक, फिर उसके पश्चात पुनः इस वाले आइडेंटिटी का डिवाइड इस वाले आइडेंटिटी के साथ किया जाता है तो क्या कटेगा, देखिए सेक थीटा प्लस वन और सेक थीटा प्लस वन आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा क्या, sec theta minus one. Sec theta minus one का मल्टीप्लाई वन के साथ होने वाला है तो उसके साथ कर दो सेक थीटा माइनस वन। और देखिए यहाँ पर माइनस चिन्ह है, इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर जो भी आइडेंटिटी आती है उसमें मल्टीप्लाई किया जाता है, तो इसको आप लोग कोष्टक में लिखना। ठीक है, यहाँ तक। अब उसके पश्चात इसी माइनस चिन्ह का मल्टीप्लाई इसी आइडेंटिटी के साथ कर देंगे। चलिए करते हैं सेक थीटा प्लस वन। देखिए यहाँ पर जब भी माइनस चिन्ह का मल्टीप्लाई किया जाता है तो चिन्ह बदल जाता है, साइन चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए माइनस और प्लस का गुणा माइनस हो जाएगा, माइनस सेक थीटा हो जाएगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस हो जाता है और वन आ जाएगा। अब पान में ये जो है उसको लिख देता हूँ sec theta minus one into Sec theta plus one. अब यहाँ पर देखिए कौन कट रहा है, देखो सेक थीटा जो है प्लस में है और सेक थीटा जो है वो माइनस में है, आपस में कैंसिल हो गया। यहाँ पर अब वन वन ऐड होने वाला है, वन वन ऐड होगा तो टू हो जाएगा। अब पान में क्या बचने वाला है, sec theta minus one into sec theta plus one. अब यहाँ पर देखिए एक सूत्र होता है, बीजगणितीय सूत्र होता है, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सूत्र को, a plus B into A minus B equal to होता है A square minus B square, ये सूत्र होता है। इसी सूत्र से इसको रिलेट करेंगे। देखिए a plus B into A minus B equal to A square minus B square होता है, तो रिलेट करो, ए के स्थान पर सेक थीटा है और बी के स्थान पर वन है, तो A plus B into A minus B इसके समान है। तो ए के स्थान पर देखो सेक थीटा है और बी के स्थान पर वन है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं A square minus B square के सूत्र के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसको यहाँ पर लिख देता हूँ टू अपान, देखिए ए के स्थान पर क्या है, सेक थीटा है, तो सेक थीटा का क्या होगा, सेक स्क्वायर थीटा होगा, फिर माइनस बी के स्थान पर क्या है, वन है, तो वन का हो जाएगा स्क्वायर। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, देखिए one two upon sec square theta minus एक का वह स्क्वायर वन ही होता है। अब यहाँ पर तीन सूत्र होता है आइडेंटिटी वाला, उस सूत्र को मैं यहाँ पर लिख कर बताता हूँ। देखिए sine square theta plus cos square theta equal to one होता है और cosec square theta equal to one plus cot square theta होता है और होता है sec square theta equal to one plus tan square theta होता है। अब इसी तीनों फार्मूला में से देखिए, यहाँ पर इस सूत्र को देखिए, तो यहाँ पर यदि वन को इधर पक्षांतर करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा वन को इधर लाऊंगा तो माइनस वन हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। अर्थात यहाँ पर देखिए sec square theta minus one equal to tan square theta होता है। तो इसी में इस इक्वेशन में देखिए sec square theta minus one, sec square theta minus one, sec square theta minus one को क्या लिखा जा सकता है, टेन स्क्वायर थीटा लिखा जा सकता है। तो यहाँ पर मैं उसी के फार्मूले को रख रहा हूँ, sec square theta minus one के स्थान पर टेन स्क्वायर थीटा लिख रहा हूँ, तो ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। ठीक है, यहाँ तक। अब उसके पश्चात इसको और क्या लिखा जा सकता है, देखिए two multiply one upon Tan theta multiply one upon tan theta, ठीक है। टू को यहाँ पर लिख दिया, वन अपान, देखो टेन इसका थीटा को दो बार लिखा जा सकता है क्योंकि इसका गुणा करेंगे तो टेन इसका थीटा ही आ जाएगा, तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है। अब यहाँ पर उल्टा वाला सूत्र आप लोगों को पता होगा, टेन जो होता है काट का उल्टा होता है और काट जो होता है वह टेन का उल्टा होता है। यहाँ पर सूत्र को लिख देता हूँ, देखिए कॉट थीटा जो होता है वह टेन थीटा का उल्टा होता है, ठीक है। Cot theta equal to one upon tan theta होता है। तो यहाँ पर हम लोग one upon tan theta, one upon tan theta के जगह में क्या लिख सकते हैं, कॉट थीटा लिख सकते हैं। तो चलिए देखिए वन अपान टेन थीटा के जगह में cot theta, one upon tan theta के जगह में कॉट थीटा, ठीक है, यहाँ तक। अब उसके पश्चात देखिए टू मल्टीप्लाई, देखो कॉट थीटा गुणा कॉट थीटा, कॉट थीटा गुणा कॉट थीटा का मल्टीप्लाई हो रहा है तो कॉट स्क्वायर थीटा आ जाएगा। क्या आ जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा। यही राइट साइड है, राइट हैंड साइड, अर्थात राइट हैंड साइड हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को ज़रूर समझ में आ गया होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।